हेलो बच्चों, आज हम सुनेंगे छोटी परी की कहानी। परिलोक में जहाँ सभी परियां एक साथ खुश रहती थी, वहीं एक नई परी परिलोक में रहने आई। मैंने आप सबको यहाँ एक नई परी से मिलवाने के लिए बुलाया है। इसका नाम सांची है और अब से ये हमारे साथ इसी परिलोक में रहेंगी। रानी परी, अगर ये एक परी है तो ये इतनी छोटी क्यों है? हम में से तो कोई भी ऐसा नहीं है। हाँ रानी परी, ये तो परी लगती भी नहीं है और आप इसे परिलोक क्यों ले आई? परिलोक में तो इतनी सुंदर परियां रहती हैं, यहाँ इसे नहीं रहना चाहिए। अगर ये यहाँ रही तो सब हम पर हंसेंगे। सभी परियां एक जैसी नहीं होती, हर परी अलग होती है। हमें किसी पर भी हंसना नहीं चाहिए। मुझे आप सबसे ये उम्मीद नहीं थी। सांची परी अब से हमारे साथ इसी परिलोक में रहेंगी और मैं उम्मीद करती हूँ आप सब सांची से मिलजुल कर रहेंगी। जी रानी परी।
जी रानी परी।
पिंकी परी, क्या मैं तुम्हारी मदद करूँ? क्या मैं इन फूलों को पानी दे दूं? मुझे फूलों को पानी देना बहुत अच्छा लगता है। सांची, इन फूलों जितनी तो तुम खुद हो, पानी तुम्हें देना चाहिए। शायद पानी देने से तुम थोड़ी बड़ी हो जाओ। और अब जाओ, मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत नहीं है, मुझे काम करने दो। ठीक है पिंकी परी, मैं चली जाती हूँ। आप सब क्या बातें कर रहे हो? क्या मैं भी आप सबके साथ बैठ जाऊं? सांची, हम सब परियां अपनी बातें कर रहे हैं और हमें तुम्हारी ज़रूरत नहीं है। तुम बस इस परिलोक में रह सकती हो, पर हमारे साथ नहीं। हाँ सौम्या बिल्कुल सही कह रही है, तुम बस हमसे दूर ही रहो क्योंकि हमें तुमसे कोई बात नहीं करनी। और दोबारा हमारे पास मत आना, यहाँ तुम्हारी जैसी कोई भी छोटी परी नहीं है और ना हमें तुमसे बात करनी है। परिलोक में तो कोई भी मुझे पसंद नहीं करता, जबकि मैं भी एक परी हूँ। मुझे कोई भी अपना दोस्त नहीं बनाना चाहता। शायद मुझे यहाँ से चले जाना चाहिए क्योंकि मेरे छोटे होने की वजह से कोई भी मुझसे कभी बात नहीं करेगा। मैं यहाँ से चली जाती हूँ। अगले दिन, तुमने क्या सांची को देखा? मैंने उसे सुबह से नहीं देखा। नहीं, मैंने तो उसे कल से नहीं देखा। मैंने उसे परिलोक से बाहर जाते हुए देखा था, उसके बाद मुझे वो कहीं नहीं दिखी। शायद वो हमेशा के लिए यहाँ से चली गई है। वो कहाँ गई होगी? मुझे तो डर लग रहा है। वो अकेले ना जाने कहाँ चली गई। हमने उसके साथ कितना बुरा व्यवहार किया। वो हमारे पास कितनी बार आई, पर हमने हमेशा उसे डांट दिया। हाँ, हमने उससे ठीक से बात नहीं की। ऐसा नहीं करना चाहिए था। वो है तो एक परी ना, और हम परी होकर ऐसा कैसे कर सकते हैं? हाँ, पर अब हम क्या करें? सांची को कहाँ ढूंढें?
हमें तो ये भी नहीं पता कि वो कहाँ चली गई। हम रानी परी के पास जाते हैं, अब वो ही हमारी मदद कर सकती हैं। सब रानी परी के पास चलो। रानी परी, रानी परी, क्या हुआ? तुम सब इतनी परेशान क्यों हो? रानी परी, हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई। हमने सांची परी के साथ बहुत बुरा व्यवहार किया, जिस वजह से वो शायद परिलोक से चली गई है। रानी परी, हमें माफ़ कर दीजिए, हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई। हाँ रानी परी, हमने बहुत गलत किया, हमें किसी का भी मजाक नहीं बनाना चाहिए। रानी परी, आप उसे वापस ले आओ, हम ऐसा नहीं करेंगे। मुझे अच्छा लगा ये देखकर कि आप सबको आपकी गलती का एहसास हो गया है और अब आप ऐसा नहीं करोगे। और सांची कहीं नहीं गई है, वो यहीं है। सांची जी रानी परी। सांची, तुम तो हमारी जैसी हो गई हो, पर कैसे? रानी परी, कैसे हुआ? सांची कभी छोटी नहीं थी। सांची के पास शक्ति है, जिस वजह से वो कभी भी छोटी और कभी भी बड़ी हो सकती है। और वो कल छोटी इसलिए थी ताकि वो आप सबको ये बता सके कि दुनिया में हर तरह के लोग होते हैं। सांची, हमें माफ़ कर दो, हमने तुम्हारे साथ बहुत बुरा व्यवहार किया। हमें समझ में आ गया है कि हमें किसी के साथ गलत नहीं करना चाहिए। मैं आप सबसे नाराज़ नहीं हूँ, मैं तो खुश हूँ ये जानकर कि मैं जो आपको समझाना चाहती थी आप वो समझ गए हैं कि हमें किसी का भी मजाक नहीं बनाना चाहिए। हाँ सांची, अब तुम हमेशा हमारे साथ रहोगी। अब चलो हमारे साथ, हम तुम्हें पूरा परिलोक दिखाते हैं। हाँ सांची, अब तुम हम सबकी दोस्त हो। आप सब भी अब मेरे दोस्त हो। और चलो परिलोक देखते हैं। एक बार परिलोक में बहुत सुहाना मौसम था और रानी परी और परी कशिश धरती लोक से लौटे थे। रानी परी, मुझे धरती लोक में जाना बहुत अच्छा लगा। क्या मैं आपके साथ दोबारा वहाँ जा सकती हूँ? हाँ कशिश, क्यों नहीं। मैं जब भी दोबारा धरती लोक जाऊंगी मैं तुम्हें ज़रूर लेके जाऊंगी। पर अभी हमें सबसे मिलना चाहिए। हम काफ़ी दिनों से परिलोक में नहीं थे, सब हमारा इंतज़ार कर रहे होंगे। हाँ रानी परी, मुझे भी सबसे मिलना है और मुझे सबको धरती लोक की कहानी बतानी है। चलिए रानी परी। परिलोक में इतनी सुनसानी क्यों है? कोई भी परी नहीं दिख रही। ऐसा लग रहा है रात हो रही है और सब परियां सो रही हैं। रानी परी, हो सकता है सब परियां एक साथ बैठकर बातें कर रही हो। चलिए रानी परी, हम उन्हें ढूंढते हैं। ये क्या रानी परी, यहाँ तो ये सब सो रहे हैं। पर ये सब इस वक्त क्यों सो रहे हैं, वो भी एक साथ? मैं इन्हें उठाती हूँ। रुको कशिश, ये तुम्हारे उठाने से नहीं उठेंगी, क्योंकि इन पर जादू हुआ है, जिस वजह से ये सब सो रहे हैं। हम परिलोक में नहीं थे, इसलिए ये जादू हम पर नहीं हुआ। तो रानी परी, आप इन्हें ठीक कर दीजिए। नहीं कशिश, मैं इन्हें ठीक नहीं कर सकती। ये जादू का उपाय मेरे पास नहीं है। ये परियां बस जादुई पानी से ही उठेंगी, जो जादुई नगरी में मिलेगा।
तो चलिए रानी परी, हम वो जादुई पानी ले आते हैं और सब परियों को ठीक कर देते हैं। नहीं कशिश, मैं तुम्हारे साथ नहीं जा सकती क्योंकि परिलोक को खतरा है और मुझे यहाँ रहना होगा क्योंकि सभी परियां सो रही हैं। रानी परी, फिर मैं अकेले ही जाकर वो जादुई पानी लेकर आऊंगी। ठीक है कशिश, तुम अपना ध्यान रखना और संभल कर जाना। ठीक है रानी परी, मैं जल्दी वापस आऊंगी। ये जादुई नगरी तो सच में बहुत सुंदर है। मुझे जल्दी से ये पानी लेकर परिलोक के लिए निकल जाना चाहिए और फिर सभी परियां ठीक हो जाएंगी। कौन हो तुम और बिना पूछे यहाँ क्यों आई हो? तुम जानती नहीं ये जादुई नगरी में किसी को आने की इजाज़त नहीं है। माफ़ करना, पर मुझे यहाँ रानी परी ने भेजा है। परिलोक में किसी ने जादू किया जिस वजह से सभी परियां बस सो रही हैं। उन सबको जगाने के लिए मुझे ये जादुई पानी चाहिए। ये तो सच में बहुत बुरा हुआ। मैं भी परियों की मदद करना चाहता हूँ। ठीक है, तुम ये पानी ले जाओ और जल्दी से परिलोक के लिए निकल जाओ। आपका बहुत शुक्रिया, आपने मेरी मदद की। अब मैं चलती हूँ, रानी परी मेरा इंतज़ार कर रही होंगी। लीजिए रानी परी, मैं ये जादुई पानी ले आई हूँ। अब आप सब परियों को ठीक कर दीजिए। कशिश, तुम सच में एक बहादुर परी हो। तुम अकेले ये जादुई पानी ले आई। कशिश, अब ये पानी सभी परियों को पिलाओ, इससे ये जाग जाएंगी। जी रानी परी। रानी परी, हमें क्या हुआ था? आप धरती लोक से वापस कब आई? मुझे पता नहीं चला। हाँ रानी परी, मुझे तो ऐसा लग रहा है जैसे मैं कब से सो रही थी। परिलोक में एक जादू हुआ था जिस वजह से सभी परियां सो रही थी, पर अब सब ठीक है, फिक्र वाली कोई बात नहीं है। रानी परी, अगर आप नहीं आती तो हम ऐसे ही सोते रह जाते। आपने हमें बचा लिया। आप सबको मैंने नहीं, कशिश परी ने बचाया है। वो ही अकेले जादुई नगरी जाकर ये पानी लेकर आई, जिस वजह से आप सबकी जान बच पाई। कशिश, तुम्हारा शुक्रिया, तुमने हमारी जान बचा ली। कोई बात नहीं, हम परियां एक दूसरे की मदद करने के लिए ही हैं। अच्छा बच्चों, अब हम मिलेंगे अगली कहानी के साथ।